आप लोग इसमें ना इसकी condition लगनी नी थी इस तो आना ही नहीं था इसके अंदर सर वो conditional formatting नी थूँ अगर करें था फिर conditional formatting भी use नहीं होना था ज़रे मैं भी दिखाता हूं कर मैंने किसी दिये lecture को बिल्कुल short किया था कि आप लोगों के लिए बिल्कुल असानी रहे जी नेक्स्ट ही ना आपने टेंट किया असलाम लेकुम सार नहीं सार में अब करना था अब करना है अब तो मैं समझा दूँगा सार ना समझा है आप 11 बजे तक का सुबर टाइम दिया था आपने मैंने अतल में फिर ये अभी सिखाऊंगा ना बाक्चियों को भी तो कुड़ाना है करने कुछ नहीं होता है अटेंट कीजिएगा राय परान अब वो रहा असलाम लेकुम सार मैं लेकुम लेकुम नो सार मैंने भी तक ने किया चने कोईन जनक खान आश मलिक अच्छा जी विनिश मलिक आप पता आगें जी जी आश मलिक असलाम लेकुम सार मैं लेकुम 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 लेकुर मेरे ना फर्स्ट लेक्च्छर मेरे फाइव लेक्च्छर ना मिस हो गया हैं तो इत्सवज़शा तो आप आज जाहिए हैं जी सर तो आज आप कहां से आगें गूंके पिड़ती मतलब आपको आइडिया कहां से हुआ है फोर्स का तर्काइन आप ने बताया था मुझे पहले बताओ तो तो मैं फर्स्ट लेस से जाइन करते हैं अच्छा जी रीबा महमूद जी सर जी अटेम्ट किया आपने नहीं सर मैं मतलब मैं आज ही जोइन किया आप में भी आज जोइन का आपको कहां से बदा चला ट्रैनिंग आप ये मेरे एक दोस है हमज़ा तो उनने बताया था अच्छा अच्छा जी जाने पन पर देवर अच्छा अच्छा नजीव हमारा टास क्या था ठीक है जी उसके बाद हमने करना क्या है ठीक है अब वो रह रहा जी तो इसर वैसे ही हो गया था अच्छा था कोई चलने हैं कोई एंडे इस तब दो सब्सक्राइब चलने ठीक है दिया हम शुरू करते हैं और वैसे मैं हरान उस टाइम पर हम जब कर डिसाइड करें उस टाइम पर कोई परसन इंट्रस्टेट नहीं कि मॉल्डिंग में इस टाइम अब हमारे परस काफी लोग आए में अच्छ चलें जी हम कंट्रोल ओ की कमांड लगाते हैं पहले तो हम आप लोगों के सामने वो शीट ओपन करते हैं जो मैंने आप लोगों को शेयर की थी अच्छा जी देखें ये एक शीट है जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर की थी ठीक है स्टेटमेंट भी मैंने शेयर की थी आ अफ्लोगों के साथ मैं उसको एक सेकेंड अब भी आप लोगों को दिखा भी देखा। अचा जी स्टेटमेंट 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 आप लोगों में से कोई पर्सन यहां पर मेसिज के अदर वठागे कापी पेस्ट कर सकता hay statement? अपने मुबाइल के जरी अपने यह यह आप यह टैक्ट में तो कॉपिपेश करने को आप पूछब करने रिटेली करेंटिवाटिवागे साथ, इसेद भामुगा प्राइथ कि ने हमारे पास आले हैं, प्रेटेल और यहां से हम इसको कर लेते हैं पड़ा है चले दी सबसे पहली चीज उसने आप चेका एक्षन फार्मूला फिक्स अप ठीके दी यहां पर उसकी बात खतम हो जाती है कि वो आपसे चारा है कि एक ऐसा फार्मूला चाहिए जिससे उसका इशू रिजॉल्व हो जाए ठीके आगे वो अगली बात कर रहा है माई एक्षन सेपरेट शीट इन दा इलेक्ट्रानिक समरी ठीके जी अब हमने देखना है इलेक्ट्रिक समरी हम अपनी शीट को साथ साथ ओपन रखते हैं ठीके जी अब यहां पर काफी सारे हैं वो बेसिकली उसका मतलब होता है शीट ठीक है जाए जाए तर लोग जो यह यूज करते हैं टैब्स वो लोग शीट के लिए यूज करते हैं ठीक है दी फिर उसके बाद किया मैंने यहां पर टैब को शीट कर दिया आप लोगों के लिए दी रह लेकिन आप लोगों को यह पता होना चाहिए फाइवर्ड पर काम करते हुए टैब्स की टर्म को वो लोग शीट के लिए यूज करते हैं इन दा इलेक्टिक सम्री शीट आई वोट लाई का फार्मूला अब उसको वो आपको बता रहा है कि मुझे इलेक्टिक सम्री में क्या चाहिए एक फार्मूला चाहिए विच रीड्स दा डैटा जो कि डैटे को रीड करें फ्रॉम दा इलेक्टिक ट्वंटी इलेक्टिक ट्वंटी एक शीट है जहां से वो data को read करें, यह देखें जी, ठीक है, यहां तक समझा गया, electric summary एक आपके पास sheet है, जिसके अंदर वो formula लगवाना चाहरा है, और वो चाहरा है कि वो data कहां से read करें, electric 20 थे, अच्छारी, उसके बाद, यहां फिर वोई tab है, तो tab का मतलब sheet, ठीकरी, and if that value is lower than the number shown on the electric summary अगर तो electric 20 की value क्या हो, छोटी हो, जो के नदर आ रही है, electric summary से, तो it shows the lower number, ठीक है जी, otherwise keep the same value shown on electric 20, otherwise वो क्या कर दे, same रखे value को electric 20 पे, मतलब या तो वो value को update कर दे, या वो उसको change करके same रहने दे, ठीक है जी, and it is referenced by the name in the left column, ठीक है, अब यहां पे आप लोगों ने करना ये था, पूरे का पूरा, अब नीचे का ये जो task आपको यहां पे इतने na का ये task दिया, यहां से यहां तक, ठीक है जी, यह अब एक separate task था, वो मैं आपको, यह इतना कोई खास काम नही था, ठीक है जी, यह क्यों na का मतलब उत पास जो electric summary है, वहां पर यह देखें, यह na आ रहे हैं, सारे, ठीक है जी, na का मतलब होता है, not available, जहां पे भी आपके पास excel के अंदर na error आएगा, it means not available, अब, वो क्या हो सकता है, not available, कोई भी error है, कि वो क्या, या तो उसे कोई value नहीं मिल रही, जिसकी बेहाफ पे करना है, य entry not available, शो कर रहा है, आपके पास, हमने इसको ignore करना है, ठीक है, यह task हमारा नहीं था, हमारा task main यह था, कि हमें सिर्फ और सिर्फ दो sheet'ों को आपस में compare करना था, अच्छी, अब, इस काम को करने के आपके पास दो तरीके हैं, देखें, आपने सबसे, इसके अंदर, Fiverr के project में सबसे important चीज़, आपको statement read करना है, कि अगर आप statement को read कर सकते हैं, properly statement को read करना जानते हैं, तो आप बहुत अच्छे तरीके से Fiverr के उपर earn कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि skills आप लोगों के पास इस time भी जितनी हैं, मैं आप लोगों को short ही देता हूँ, अगर आप skills के साथ भी जाएं, तो आप लोग अच्छा खासा earn कर सकते हैं, लेकिन हमने यहां पे close नहीं होना, हमने इसको आगे लेके चलना है, अब देखें, उस ने कहा कि मुझे इस sheet के ओपर formula लगाना है, ठीक है, अब मैं क्या करता हूँ, आप लोगों के साथ, मैं इस सारे data को, यहां से लेता हूँ, select किया, बलकि मैं आप लोगों सब पहले share करता हूँ, यह देखें, मैंने यहां पे किया वह, ठीक है, तो यहां पे देखें, मैंने क्या किया है, एक पूरी sheet उठाई है, जो कि यहां available थी, और उसको उठाके copy paste किया है, यहां पे, ठीक है दी, अब मैं यहीं पे कहीं आके, एक जगा पे paste कर देनी है, पछी यह हमारी sheet paste हो गई, अब बात आता ही है, यह sheet हमने paste क्यों किया है, यह sheet हमने paste इस लिए की है, कि अगर हमसे खलती हो जाती है, किसी भी तरह की, कुछ भी होता है, तो हम यहां पे करेंगे, correction हम यहां से कर सकते हैं, ठीक है अब मैं इसे फार्मूला लगाना चाहता हूं तो मैं सिर्फ और फिस में आपने एक फार्मूला लगना था वो क्या था max का अब बाद आती है max के फार्मूले से ये कैसे statement निकने ही देखें मैंने आप लोगों को आडियो में कहा था कि आप लोगों ने compare करना है कि अगर तो value बड़ी हो ठीक है तो वो ignore कर दे अगर तो वो छोटी है तो वो update करके उसको बड़ा कर दे तो अगर मैं एक सेकंड दी ये हैंडर्स किसे है हिना का सर हम मिनिमीम का फार्मूला भी लगा सकते हैं मिनिमीम का जब लगा सकते जब वो हमें इसके opposite condition देता के जी आपने करना क्या है मिनिमम वैलुको show करना है अभी उसने हमें कहा कि अगर तो कहीं value छोटी है तो उसको आपने update करके बढ़ा करना है otherwise बढ़े को ignore कर देना है ठीक है जी? अब हमारी condition यह थी अब हम उसी की तब move करें देखें मैंने कह किया फिर्प यहां जाने equal to max bracket on इस cell ठीक है जी? यह मैंने cell को define किया कि this cell क्या हो compare हो electric 20 के पहले cell से ठीक है जी? और यहां पे जस्ट आपने इसको close कर देना था फार्मूले को यह फार्मूला एक जगा लग गया था आपने इसको आगे drag करना था इसको नीचे drag करना था ठीक है जी? अब कुछ लोग कह रहे थे के value same है ठीक है? और कुछ नहीं काफी सारे लोग कह रहे थे के value same है दोनों sheet के अंदर ऐसा नहीं है values के अंदर कुछ values का difference है इसके अंदर ठीक है? अब हम क्या कर सकते हैं कि यह देखें मैं चेक करता हूँ कि क्या यह चीज ठीक काम करी है जी हिना हाँ जी सेर्थ आपने hand raise किये अगे नहीं नहीं पहले किया था अच्छा जूम कर दूँ ओके यह रखें जी यह हमारी sheet थी ठीक है मैंने इसको क्या किया? slack किया इतनी को बाकी नीचे ignore कर दिया क्योंकि मेरे पास compare मैंने इतना सा करना था मैंने इसको copy किया copy करके तोड़ा सा आगे जाके यहां पर cursor रखे control V दबाया filter paste हो गई ठीक है जी उसके बाद अब मैंने क्या किया क्योंकि मुझे electric summary को update करना था तो मैं यहां पर जाऊंगा equal to max bracket on ठीक है जी max के बाद क्योंकि मेरे यह sheet है तो मैंने इस sheet के लिए यह collector लिया equal to max this cell and electric 20 का पहला cell ठीक है और आप अगर देखें तो उसने जब आपको sheet given की तो उसने पहले से highlight किया वा था ठीक है जी और जैसे ही आपने inter press किया तो वो compare हो गया ठीक है अब जैसे ही यहां पर compare होगा हम इसको आगे ड्रैक कर देंगे हम इसको नीचे ड्रैक कर देंगे ठीक है जी यह सारों में compare लग गया अब हमने क्या करना है like हमें एक example कर ले रहे है कि यहां पर पहली value 5 है ठीक है क्या यह okay काम कर रही है और यहां भी 5 है equal है तो वो ignore कर रहा है अब मैं कहता हूँ अगर तो electric 20 में यहां पर 6 होता ठीक है जी यहां पर उसने update करके 6 कर दिया है जबकि मेरी यहां इस sheet के अंदर जो value थी वो 5 थी मतलब अगर तो electric 20 की sheet के अंदर जो given value है वो छोटी है बड़ी हो जाती है तो electric summary में वो update करके आपको बड़ी value दे रहा है मतलब मैं यहां पर यह देखें next value को भी बड़ा करता हूँ दस ठीक है जी और अगर हम electric summary की जो हमने sheet देखती वो तो second value 4 थी अब हम जाके देखते हैं कि हमारे formula के according update हो जानी चाहिए थी ठीक है जी अब क्योंके 4 थी मैं यहां पर 4 ही डालके देखता हूँ देखिएगा यह 3 डालके देखता हूँ ठीक है तो अब वो यहां से value उठा रहा है उस जगा से value को नहीं pick कर रहा ठीक है यह just इतना सा task था 40 डालर का आप लोग believe करेंगे सिर्फ एक छोटा सा task था यह जो के 40 डालर पे करके गया है हाँ जी तो कैसा लगा आप लोगों को यह task आज़े सोई में यह class on दर के सो तो नहीं गया आप लोग नो सर वैसे लग रहा है लग रहा है लग रहा है आप देखो वैसे आप लोगों पील हो रहा होगा कि कल से अब तक जो सारा हम लोग कर रहे थे मेहनद कर रहे थे खास तो और पर पसी आप वर्क आउट कर रहे थे ठीक है और एक दो और भी थे उनके ना मुझे बहुत है एक अरफ़त तुला उस बंदे ने भी बहुत काम किया ठीक है तो बिचारे बच्चे ने काम किया सारा कुछ किया और मुझे अच्छा लगा आप लोग लॉजिक बना रहे थे वो अच्छा था जी शौब यह इतना ही था तुल को यह से हाई-लैट नहीं किया अभी इसमें हमें पता लाग जैता अगर आप ता यह देए हाई-लैट मैं कंदिशनर कर ता सर आप लोर वैलु का हाहां मैं आप को शेयर करता हूँ अब आप लोगों ने करना क्या होता है अब यहां पे सबसे इंपर्जन चीज क्या है कि जब आप फाइबर के प्रोजेक्ट पकड़ोगे ठीक है वहाँ पे वो लोग इस चीज को बिलकुल आपको आपको दूद नहीं है कि अगर आपको जितना टास्क का अब उतना टास्क करके दें ठीक है अगर आप उसे जादा करने में जाएंगे तो वो आपके वो exactly ना कहते के लिए मैंने तो डिमांड की नी थी इस चीज की क्योंकि मुझे नी पता यह data यह फास तेकंड थार्ड किस के according है हो सकता है अगर यह उसके according होता data पीएजस के according तो यह change होता ठीक है पानी का जो scale होता है पीए स्केल तेदाबियत और दूसरा बेस का बताता है उसके रिकार्डिंग होता तो उसमें तो यह अलग अलग जनरेट करता है ठीक है तो हमें यहां पे इसलिए कोई और काम नहीं करना था अच्छा जी अगर यह काम स्पोल यह उस वज़ा से गलत भी हो जाता कि अगर आप पे जस क्या किया होता यहीं फार्मूला लगाना शुरू हो जाते और आपने इस के शीट को कॉपी पेस ना किया होता क्यों क्यों कि जब आप ने कॉपी पेस नहीं किया तो आपने यहां तो फार्मूला लगा रहे हैं वैल्यू कहां से कंपेर करने के लिए लेंगे इस पूरे प्रोजेक्ट से ही या इस पूरी किलास से हमें जो में चीज सीखने को मिलती है ना वो यह है कि छोटी से छोटी चीज अगर आप टेक्निकल पॉइंट अफ यू से यूज करें तो उससे आप बड़े से बड़ा टास्क परफार्म कर सकते हैं ठीक है अभी बलके मै एक अभी थोटे पहले रात कोई बैट के सार टाइम अभी शीट पर काम कर रहा था एक और प्रोजेक्ट सा फाइवर का उसके अंदर तकरीबर मुझे दो घंटे लग गए बैक टू बैक सिर्फ एक फार्मूला बनाने में सिर्फ एक फार्मूला दो घंटों में जाके उसक मैंने आप लोगों को इतना जादा उसके उपर इसलिए नहीं बताया था और हम इस तरह के फाइवर के प्रोजेक्ट में डेली दो दिन बाद तीन दिन बाद चार दिन बाद हम इसको एड़ करते रहेंगे डेली मैं कोशिश करूंगा कहीं ना कहीं से कोई प्रोजेक्ट हम लें उस प्रोजेक्ट को मैं आपको थ्रोग करूं ताकि जैसे मैंने अभी आपको statement rate करके थौर आयड़ बताया उसी तरह से मैं आपको statement समझाओं पहले end में लेकिन कोशिश करें कि آइस्ता इस्ता आप लोगों को खुद statement rate करना जाए ठीक है ताकि आप लोगों का issue ना ह ठीक है दी तो यह हो गया आज आप लोगों का ठीक है इन्शालला हम कल अपनी क्लास को कंड़क करेंगे ठीक है बलके एक और काम करते हैं हमने एक सेशन कंड़क करना है कल वो कल सिर्फ होगा question answer ठीक है आप लोगों ने अपने questions बनाने है relevant आपके पास जो भी issues आ रहे हैं ठीक है क्योंके मुझे अब तक जो replies आते हैं कुछ लोगों को sum में भी issue आ रहा है अभी तक कुछ लोगों को फिल स्रीज के option में issue आ रहा है तो यह जो issues हैं कल हमने सिर्फ और सिर्फ एक class specially conduct करनी है question answer session की उसमें आप लोगों के questions होंगे ठीक है और मैं उसका directly answer दूँगा उसके बाद हम end में एक छोटा सा lecture करेंगे ठीक है उसके अंदर और मैं उसमें आप लोगों को करवाऊंगा हमने count पढ़ लिया है और sum भी पढ़ लिया है if भी पढ़ लिया है तो के हम कल तीन फार्मूलाज करेंगे count if, sum if और average if वो हमारे होंगे सबसे end में हम पहले question answer का session करेंगे वो आप लोगों के question answer deal करेंगे फिर उसके बाद तीन फार्मूलाज दौर करेंगे count if, sum if और average इस तरीके दे हम आगे move करेंगे ठीक है जी अब आप लोगों का इस टाइम पर कोई question है तो बताएं मुझे दरूर electric 20 ये sheet है आपके बाद ये रेखें electric summary ये है electric 20 ये है तो हमने दो sheet को compare करना था ठीक है जी तो दो sheet को compare करना था और अच्छा इसके अंदर जो सबसे आपको अगर कभी कोई task मिलता है ना मैंने तो आप लोगों को directly करके दे रिया आप लोगों ने सबसे पहले compare करना होता है data को कि क्या जो data given है अगर ये fields हैं क्या ये same हैं दोनों ठीक है जी अगर तो ये same है तो ओके आप इस तरीके से इसको copy paste कर सकते थे वरना compare करने में issues आ सकते थे आप से ठीक है ठीक तो फिर हमें देख के copy paste करना पड़ता है surprise में क्या था surprise में बलके मुझे recording तो है न surprise में मैंने सोचा था कि मैं आप लोगों को government certificate free of cause दूँगा जो जो मने टास्क perform करते उनको एक government certificate एक proper training का मैं free of cause देता और उसके इलावा मैंने जो next एक और surprise सोचा था वो था white board animation videos बनाना वो सिखाता मैं like and एक दफा बनाई भी थी natural foam के लिए और आपको एक example दिखा देताओ कौन सी इस type के videos आप और आप लोगों को पुछ यह सिखाता वाइड़ अनिमेशन वीडियो इसके अंदर कुछ मेरे पास आइडियाद हैं जो मैंने अब तक देखे हैं के एक आइडिया था मेरे अब पास जो के हम कर सकते थे वो मैंने अब तक मार्कीट के अंदर नहीं देखा ठीक है उसमें हम इसको green screen board पे भी लेके जा सकते थे यह तो white board है न उसके उपर green screen के उपर लेके जा सकते थे काम कर सकते थे तो कि फिर मैंने इस पे काम नहीं किया अदना जादा मैंने चीज सीखी प्रॉपर्ली वर्काउट किया बनाई प्रोजेक्स बनाके फिर छोड़ दिया लेकिन अब अब लाम देविल्ला मेरे पास है तो skills है तो मैं आज board animation videos करवाता और surprise के तौर पे जितने भी लोग वोते उनको एक certificate issue करता government based free of class class की timing हाँ जी अब जो response morning में आ रहा है तो जाहिए चे बात है फिर यह timing रहेगी ठीक है क्योंकि यह काफि सारे लोग आए में है और I think तो यह अच्छा time हो गया आप लोगों के लिए भी तो class की timing यह होगी एक timing यह होगी एक ग्यारा बजे होगी कैले जी की ठीका कोई question है आप नो sir पावर पॉइंट पर यूज करके बनाते हैं ऐसी वाइट गूर्ट वीडियो पावर पॉइंट पर बन सकती हैं ऐसी वीडियो लेकिन वह बहुत जादा रख तफ हो जाती है ठीक है तस पर फॉइंट पर एक टूल यूज होता है इसके लिए व sher वह आपकर पास जो यूज होते हैं इस तरीह से कि आपको पहले एक हाट धूनके लेकिंट आना पड़ता है जो के इस तरह से हो जिसके हाट में पहनना हो फिर आप उस हाथ को एनिमेट करवाते हो लाइक अगर मैं कोई एक चीज एड़ कर देता हूँ यहाँ पे छोटी सी एक शेप एड़ कर देता हूँ ठीक है मैं इसके उपर एनिमेशन करवाना चाहता हूँ तो मुझे पूरा जाके एक एक पार्ट को यहाँ से कस्ट्रम पार्ट उसको बताना पड़ता रही हूँ मतलब आप अगर कुछ लिख रहे हो तो आप उसको यह बताओगे इस तरीके था आपको पूरा एनिमेशन बनाना पड़ता है जो कि प्रॉपर नहीं आता ठीक है दीक यहाँ पर यह हो गया अब हम इसको प्ले करेंगे तो यह देखें फिर इसका टाइम कंट्रोल और एटीची बहुत लंबा काम है यह इसके लिए प्रॉपरली सॉफ़वेर्ड है ठीक है और एक वीडियो स्क्राइब है ठीक है उससे वीडियोस बनती है एक एकस प्लाइन दियो है उससे भी बनती है उसके अंदर आपके पास आप मैं जो यूज करता था वो यही झाए एकस्प्लाइन दी हो एकॉर अदर आप के पास जो टूल्ज हैं हैंज हैं टीक हैं वो लड़कियों के हाथ भी अवे लेबल हैं और लड़कों के भी अवे लेबल हैं और उसके आप एक और लाप कर सकते हो कि अभी तो ये हम लोगों ने आज तक जितनी भी वाइड बोर्ड एनिमेशन वीडियो देखी हैं ये उपर से देखी हैं कि ये सामने से कोई लिख रहा है हम उसको अंदर से भी कर सकते हैं कि लाइक हमें फील हो रहा होगा कि हमारे सामने वाइड बोर्ड है और करी यह तो बिचारे रहा गए चले कोई नहीं इन्शालला देखते हैं उसके अंदर अभी तो हमने इसके ओपर फोकस रखे हैं मुझे इस ट्रेंडिंग में बहुत मज़ा आ रहा है सीरियस्ली आप लोगों के साथ और मेरा इल्टीमेट जो प्लैन रेड़ी है लास्ट देश के लिए वो यही है कि आप लोगों को फाइवर के उपर लेके जाए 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 और आगे आप लोगों से काम करवाया जाए जी एश मली तो वो साइट का नाम दुबारा बता जो काइंड जी साइट का सौफ़वेर का जी से सौफ़वेर का नाम है एकस्प्लाइन दियो आप लोगों में जिसको चाहिए हो यह सौफ़वेर ठीक है यह खैर बहुत जादा इसके अंदर अवेलेबल है ठीक है मेरे बाद इसका एक शॉर्ट लिंक ग्रूप में शेयर करदें जारा काईट लिए सौफ़वेर का जाए प्रफ़वेर कि यह खैर आप लोगों कुछ शेयर कर देता हूं ठीक है आप लोग इसमें काम करें अगर आप लोग इस पर काम करना चाहते हो काम करो और जहां एंड में कहीं मेरी दुरुवत पड़ जाए ठीक है मधीद कामों के लिए वह मेरे से पूछ लोगों मैं आप लोगों को लादूंगा अब यह देखें यह सारे ब्रैंड्स हैं जो के इसको यूज कर लें ठीक है सैमसंग इसको यूज कर लें पिज़ा हर्ट डंक्रिंड डाउनेट्स ओरियो कोकर कोला यह कंपनीर हैं ठीक है जी अगर आप लोग इस टाइप की वीडियो वगरा बन है धिकति लेकिन इसके अंदर एक रिस्ट्रिक्शन की है कि आप इसमें पाबंध है ठीक है जी इसके अंदर हम बहुत से यह देखें इबे इस से बना Ira है ठीक है कोश्तेwr वीडियो मना राहे है ठीक है तो यह बहुत से ये माइक्रोसौट गूग अभेयाउनने के सारे से तो इस तरह का बहुत बहुत कुछ पढ़ा है अगर आप लोग सर्च आउट करना चाहें तो सिंपल है आपको मैंने एक चीज़ बताई ठीक है अगर मैंने आपको इसका नाम बताया तो आप उसको फॉली तौर पर एक काम करें के जी इस सॉफ़वेर से रेलिमेंट अगर आपको चाहिए आप सीखना चाहते हो वाइड बोर्ड एनिमेशन वीडियो ठीक है यह लें यह लेस्ट आ गई है यहां से आप करें डाउन्लोड यह रेक लें यह वीडियो स्क्राइब है अच्छा वीडियो स्क्राइब ऐसे वीडियो बनाने के लिए बहुत अच्छा रेता है जहां पर आपने समराइज करना आ अपना मतलब रूक नर्च रिए और उसके बाद जब एंड करें तो वो बिल्कुल उस पर एंड हो तो यह यह विडियो स्क्राइब है, ठीक है, उसकी छोटी उसमें विडियो भी डिखा रख्योंगी, है सब्सक्राइब यह किस कैटागरी में आतक है थे कैनवा जो एक सफ्वेयर है जो हम तस्वीरे बनाने ए वीडियस बनाने के लिए गोज़ करते हैं वो किस केटेगरी में आते हैं अगर तो इसमें केन्वा मैंने नेम सुनावा है और में नजरों से भी गुज़र और मैंने काम भी किया लेकिं मुझे सई से याद ही आ रहा है अगर तो उसमें हम पिक्टर एडिटिंग करने हैं ठीक है अब ये पूर को कहूं आई ये मेरे पास कैन्वा कैन्वा एक सेकंड मैं आपको अभी बता देता हूं ये एक कैन्वा कैन्वा वाइट बूर्ड कैन्वा एप पूरूं ये एप है एक शुझे सब्सक्राइब करने है निए एक सफ़फ़ेर दिस पूर्फ़ेर है ये तो ये ये मेरे ये मही नदर से नही गुजरो घ्लिटिब जो फ्लायर बनते हैं बनते है ना उनलाइन ये ये मिल तो ये ये पर इसके एप भी अवेलेबल है जिस पे मतलब हम एडिटिंग वगारा करके लोगों वगारा बना सकते हैं अच्छ आप लोगों को मैं आपको सीरियस बात बता हूं कि अगर आप लोग इस तरीके से काम करना चाहते हो ठीक है तो सोर्सिल बहुत आपको मिल जाएंगे ठीक है अल्टिमेट तरीके कार क्या है मैं आपको इस सिंपल सी बात बता हूं मैंने अल्मोस एक प्रफा क्या किया था 72GB का डाटा डाउनलोड करके रख लिया एक्षल का ठीक है और उसके अंतरा अल्मोस एक्षल के हर तरह का कोर्स था पेड़ कोर्स और आज तक मैं ओपन लिगाता हूं कि उससी बात है कि मैंने उसमें से एक वीडियो भी नहीं देखी आप लोगों के लिए बैस तरीके कार क पास तो आपको इंटर्णल इसोड़ को पर आल सी पने में आजते हो ठीक है यह हूवन नेचर और आल्मोस 90-29% लोगों के अप्लाय होती है कुछ लोग होंगे 1% ऐसे लोग होंगे जो के जिनके ओपर यह अपलाई नहीं होती लेकिन 99% लोगों पर अपलाई होती है सेम कंडिशन तो इसी लिए आप लोग ट्राय करो यह एक्स्प्लाइन दियो यह मैं आपको पूरा सौफ्वेर का लिंक दे दूँगा अपनी ड्राइब से तो वहां से मैं शेयर कर दूँगा और ग्रूप में मैं अभी लिंक शेयर कर दूँगा आप लोगों को तो वहां से आप लोग डाउनलोड कर लें